नमस्कार दोस्तों, मैं विकास त्रिवेदी आपके अपने YouTube channel Vikas study circle पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, History की प्रीवियस क्लास में हम लोग प्राचीन भारत पर चर्चा कर रहे थे, जिसमें हमने आपको बताया था दोस्तों कि प्राचीन भारत को तीन भागों में विभाजित किया गया था। तो दोस्तों, प्राचीन भारत को तीन भागों में विभाजित किया गया था, वो कौन-कौन से तीन भाग थे? तो पहला हमारा था प्रागैतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल। दूसरा दोस्तों आद्य ऐतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल, और तीसरा था ऐतिहासिक काल। तो दोस्तों, प्रागैतिहासिक काल के बारे में हम लोगों ने अच्छे से चर्चा की थी और विस्तृत तरीके से जानकारी प्राप्त की थी, और उसके बाद हम लोग आद्य ऐतिहासिक काल के बारे में जानकारी प्राप्त कर रहे थे। तो दोस्तों, आद्य ऐतिहासिक काल पर हम लोग थोड़ी सी बात कर लेते हैं। आद्य ऐतिहासिक काल में हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा था? तो दोस्तों, आद्य प्राचीन भारत में आद्य ऐतिहासिक काल में आप लोग जानते हैं कि आद्य ऐतिहासिक काल को दो भागों में डिवाइड किया गया था। दोस्तों, प्राचीन भारत को तीन भागों में डिवाइड किया गया, प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। और उसके बाद दोस्तों, प्राचीन भारत में आद्य ऐतिहासिक काल जो हुआ उसको दो भागों में विभाजित किया गया। कौन-कौन से दो भागों में? तो दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता और दूसरा कौन सा? तो वैदिक सभ्यता। तो इसमें दोस्तों आद्य ऐतिहासिक काल में जो सिंधु घाटी सभ्यता थी उस पर हम लोगों ने विस्तृत तरीके से चर्चा की थी और इससे बनने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नों की प्रैक्टिस भी की थी दोस्तों। और प्रीवियस क्लास में History की हम लोग वैदिक सभ्यता पर चर्चा कर रहे थे। दोस्तों, वैदिक सभ्यता के बारे में हमने आपको कुछ चीज़ें बताई थी और आज उसी को कंटिन्यू करते हुए हम लोग वैदिक सभ्यता में वेद के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। और दोस्तों, वेद में भी आप लोग जानते हैं कि वेद को दो भागों में विभाजित किया गया है। कौन-कौन से? तो ऋगुवैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। दोस्तों, जो हमारा ऋगुवैदिक काल है आज हम लोग उस पर चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं दोस्तों वेद क्या है। तो दोस्तों, वेद क्या है? तो वेद शब्द संस्कृत भाषा की विद धातु से बना है। दोस्तों, ये जब हमारी वैदिक सभ्यता है, सभी एग्जामों में इससे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो वीडियो के साथ अंत तक जरूर बने रहिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। देखते हैं दोस्तों, वेद, वेद शब्द जो है दोस्तों वो संस्कृत भाषा की विद धातु से बना है। और इसका दोस्तों वेद का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है? ज्ञान। वेद का शाब्दिक अर्थ ज्ञान होता है। ये दोस्तों बहुत ज़्यादा पूछा गया है कि वेद का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। उसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं, वेदों को सुना और सुनाया जाता था। दोस्तों, वेदों को क्या किया जाता था? सुना और सुनाया जाता था, इसीलिए इन्हें श्रुति भी कहा जाता है। इसीलिए इन्हें श्रुति भी कहा जाता है। किन्हें कहा जाता है श्रुति? तो दोस्तों वेदों को श्रुति भी कहा जाता है। उसके बाद आगे देखते हैं, दोस्तों इसके जो वेद हमारे हैं इनके क्रमबद्ध तरीके से संकलन जो किया गया है वेदों का, इसीलिए इसे संहिता भी कहा जाता है। क्रमबद्ध तरीके से संकलित किया गया है इसको और इसीलिए इसको संहिता भी कहा जाता है। उसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं कि ऐसा माना जाता है कि वेदों की रचना पुरुषों ने नहीं की है, इसीलिए इसे अपौरुषेय भी कहा जाता है। मतलब अपौरुषेय मतलब दोस्तों वेदों की रचना देवताओं ने की है। अब आपको हम बता देते हैं दोस्तों इसमें प्रश्न कैसे पूछा जाता है। दोस्तों प्रश्न ऐसे आएगा, आपके ऑप्शन में लिखा होगा अपौरुषेय, संहिता या श्रुति, और एक ऑप्शन और भी दिया होगा और पूछेगा इसमें से वेद मतलब वेद का अर्थ क्या नहीं है। तो दोस्तों ये आप लोग जानते हैं कि संहिता किस लिए कहा जाता है वेद को, अपौरुषेय किस, किस लिए कहा जाता है और श्रुति किस लिए कहा जाता है, और वेद का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो ज्ञान होता है। बहुत अच्छे से दोस्तों ये चीज आपको समझ आ गई होगी। उसके बाद आगे देखते हैं, भारत का सर्वप्राचीन धर्म ग्रंथ क्या है? तो दोस्तों भारत का सर्वप्राचीन धर्म ग्रंथ क्या है? तो वेद है, वेद है दोस्तों। और वेदों के संकलनकर्ता कौन है? तो दोस्तों वेदों के संकलनकर्ता, दोस्तों ये चीज यहाँ पे वेदों के लेखक या रचयिता नहीं है, वेदों के संकलनकर्ता है। वेदों के संकलनकर्ता कौन है? तो महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेदव्यास को माना जाता है। वेदों के संकलनकर्ता है महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेदव्यास। उसके बाद आगे देखते हैं दोस्तों, वेद हमारे हैं कितने? तो दोस्तों वेद चार हैं, वेद चार हैं। कौन कौन से? तो ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। दोस्तों ये चार वेद हमारे हैं। उसके बाद आगे देखते हैं कि ये चार वेद में आपको हमने बताया कि दोस्तों जो हमारी आद्य ऐतिहासिक काल था उसको दो भागों में विभाजित किया गया था, सिंधु घाटी सभ्यता और वैदिक सभ्यता। और दोस्तों ये जो हमारी वैदिक सभ्यता थी इसको दो भागों में विभाजित किया गया था, ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग ऋग्वैदिक काल के बारे में चर्चा करेंगे। ऋग्वैदिक काल, इसका दोस्तों टाइम पीरियड कितना रहा? तो ऋग्वैदिक काल का जो टाइम पीरियड था हमारा वो 1500 ईसा पूर्व से 1500 ईसा पूर्व से दोस्तों 1000 ईसा पूर्व तक रहा ऋग्वैदिक काल का। और उत्तर वैदिक काल का दोस्तों कितना रहा? तो 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व। तो ये हमारा, अब दोस्तों अब हम लोग, लोग देखते हैं कि ऋग्वैदिक काल में क्या-क्या कार्य हुए। तो ऋग्वैदिक काल का जो टाइम पीरियड था वो 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व तक रहा। और ऋग्वैदिक काल में ही दोस्तों ऋग्वेद की रचना की गई। दोस्तों ऋग्वेद की रचना की गई, देखते हैं ऋग्वेद के बारे में। दोस्तों ऋग्वेद आप लोग जानते हैं कि सबसे पुराना हमारा वेद जो है वो ऋग्वेद है, ऐसे सीधा प्रश्न पूछा जाता है। उसके बाद दोस्तों ऋचाओं के क्रमबद्ध ज्ञान के संग्रह को क्या कहा जाता है? ऋचाओं के क्रमबद्ध ज्ञान के संग्रह को ऋग्वेद कहा जाता है। और दोस्तों ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? तो 10 मंडल हैं। ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? तो 10 मंडल हैं। और इसके ऋग्वेद के सबसे प्राचीन मंडल कौन-कौन से हैं? तो दोस्तों दूसरा और सातवां मंडल जो है वो ऋग्वेद का सबसे प्राचीन मंडल है।
बहुत अच्छे से, बहुत ध्यान से दोस्तों देखेंगे कि ऋग्वेद का सबसे प्राचीन मंडल कौन सा है, तो दूसरा और सातवां। उसके बाद आगे देखते हैं ऋग्वेद के सबसे नवीनतम मंडल दोस्तों कौन है, तो सबसे नवीनतम मंडल है एक और दस। टोटल मंडल कितने हैं, तो कुल मंडल दोस्तों दस हैं। सबसे प्राचीन मंडल दूसरा और सातवां है। सबसे नवीनतम मंडल पहला और दसवां है। ऋग्वेद में दोस्तों एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं। ऋग्वेद में सूक्त कितने हैं, तो एक हज़ार अट्ठाईस हैं। तथा दोस्तों इसमें ऋचाएं कितनी हैं, तो दस हज़ार चार सौ बासठ। ऋग्वेद में दोस्तों एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त और दस हज़ार चार सौ बासठ ऋचाएं उल्लिखित हैं। उसके बाद दोस्तों ऋग्वेद का जो तीसरा मंडल है, ऋग्वेद का तीसरा मंडल, इसके दोस्तों रचनाकार कौन है, तो विश्वामित्र हैं। ऋग्वेद के तीसरे मंडल के रचनाकार विश्वामित्र हैं। और दोस्तों वेदों के संकलनकर्ता कौन है, तो महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेदव्यास जी। और तीसरे मंडल मंडल के दोस्तों रचनाकार कौन है, तो विश्वामित्र जी हैं। उसके बाद दोस्तों ये जो तीसरा मंडल हमारा ऋग्वेद का है, इसी मंडल में सूर्य देवता तथा सावित्री को समर्पित प्रसिद्ध गायत्री मंत्र का उल्लेख है। तो दोस्तों तीसरा मंडल जो हमारा ऋग्वेद का है, इसमें सूर्य देवता तथा सावित्री को समर्पित प्रसिद्ध गायत्री मंत्र का उल्लेख किया गया है। उसके बाद और दोस्तों ये जो तीसरा मंडल है, इससे ये प्रश्न सबसे ज्यादा बार पूछा गया है कि किस मंडल में सूर्य देवता तथा सावित्री को समर्पित प्रसिद्ध गायत्री मंत्र का उल्लेख है, तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, तीसरा मंडल। उसके बाद दोस्तों ऋग्वेद का जो नवा मंडल है उसमें क्या है, तो ऋग्वेद के नवे मंडल में देवता सोम का उल्लेख है। ये भी दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ध्यान से देखते चलेंगे। ऋग्वेद के नवे मंडल में देवता सोम का उल्लेख है। उसके बाद दोस्तों आठवें मंडल में ऋग्वेद का जो आठवां मंडल है, इसमें ग्यारह ऋचाएं बाद में जोड़ी गई हैं। तो दोस्तों आठवें मंडल में ग्यारह ऋचाएं जो बाद में जोड़ी गई हैं वो हस्तलिखित हैं, वो हस्तलिखित हैं। और इन्हीं इसीलिए दोस्तों इन्हें क्षेपक या खिल कहा जाता है। जो ऋचाएं बाद में जोड़ी गई हैं वो ऋचाएं हस्तलिखित हैं दोस्तों, और इन्हीं हस्तलिखित ऋचाओं को क्षेपक या खिल कहा जाता है। उसके बाद आगे देखते हैं दोस्तों ऋग्वेद का जो दसवां मंडल है, ऋग्वेद का दसवां मंडल, इसमें पुरुष सूक्त का वर्णन किया गया है। दोस्तों ये भी पूछा जाता है कि ऋग्वेद के किस मंडल में पुरुष सूक्त का वर्णन किया गया है, तो दसवें मंडल में पुरुष सूक्त का वर्णन किया गया है। सोम देवता का उल्लेख ऋग्वेद के नवें मंडल में है। और तीसरे मंडल में दोस्तों प्रसिद्ध गायत्री मंत्र का उल्लेख है जो सूर्य देवता और सावित्री को समर्पित है। उसके बाद दोस्तों ये जो दसवें मंडल में पुरुष सूक्त का वर्णन किया गया है, इसके अनुसार चार वर्ण हैं। इसके अनुसार चार वर्ण हैं पुरुष सूक्त के अनुसार दोस्तों। कौन कौन से, तो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। ये दोस्तों क्या किसमें कहा गया है, तो पुरुष सूक्त में कहा गया है कि चार वर्ण हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। उसके बाद आगे देखते हैं दोस्तों, ऋग्वेद की पहली ऋचा अग्नि को समर्पित है। दोस्तों ऋग्वेद की जो पहली ऋचा है वो किसको समर्पित है, तो अग्नि को समर्पित है।
बहुत अच्छे से ध्यान से दोस्तों देखते चलेंगे। और अग्नि को दोस्तों कुल कितनी ऋचाएं समर्पित हैं? तो 200 ऋचाओं की रचना की गई है अग्नि के लिए। पहली ऋचा जो है वो दोस्तों अग्नि को समर्पित है और कुल 200 ऋचाओं की रचना की गई है अग्नि के लिए। और दोस्तों इंद्र के लिए 250 ऋचाओं की रचना की गई है। जो इंद्र देवता हैं उनके लिए 250 ऋचाओं की रचना की गई है ऋग्वेद में। उसके बाद आगे देखते हैं दोस्तों, वैदिक काल की सबसे पवित्र नदी थी। दोस्तों वैदिक काल की सबसे पवित्र नदी कौन सी थी? तो सरस्वती नदी थी दोस्तों। वैदिक काल की सबसे पवित्र नदी सरस्वती थी। और इसमें दोस्तों इसको क्या कहा जाता था? तो नदीतमा या देवोतमा, नदीतमा या देवोतमा कहा जाता था। और दोस्तों वैदिक काल की सबसे महत्वपूर्ण नदी कौन सी थी? तो सिंधु नदी थी। वैदिक काल की सबसे पवित्र नदी दोस्तों ये सरस्वती नदी थी, जिसे नदीतमा या देवोतमा कहा जाता था। और सबसे महत्वपूर्ण नदी कौन सी थी? तो सबसे महत्वपूर्ण नदी थी हमारी सिंधु नदी। उसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं, आगे हमारा है कि ऋग्वेद में गंगा का एक बार उल्लेख है। दोस्तों ऋग्वेद में गंगा नदी का एक बार उल्लेख है, यमुना नदी का दो बार उल्लेख है और सिंधु नदी का 33 बार उल्लेख है। और ये दोस्तों 33 बार उल्लेख अगर नदी की बात करें तो सर्वाधिक उल्लेख हुआ है। सर्वाधिक उल्लेख ऋग्वेद में किस नदी का हुआ है? तो दोस्तों किसका हुआ है? तो सिंधु नदी का हुआ है। उसके बाद आगे देखते हैं, ऋग्वेद में सर्वाधिक बार प्रयोग किए जाने वाले शब्द। ऋग्वेद में सर्वाधिक बार प्रयोग किए जाने वाले शब्द, तो दोस्तों ऋग्वेद में सर्वाधिक बार पिता का उल्लेख किया गया है 335 बार, जन शब्द का 275 बार उल्लेख किया गया है, इंद्र शब्द का प्रयोग 250 बार किया गया है और ये दोस्तों आर्यों के प्रमुख देवता थे। उसके बाद माता का उल्लेख 234 बार किया गया है। दोस्तों ये चीज़ बहुत अच्छे से ध्यान रख-, ध्यान रखना, पूछा जाता है कि पिता शब्द का उल्लेख कितनी बार हुआ है, तो 335 बार, इंद्र का उल्लेख कितनी बार हुआ तो 250 बार, सिंधु नदी का उल्लेख सर्वाधिक बार हुआ है 33 बार और इसमें दोस्तों पिता का उल्लेख सर्वाधिक बार हुआ है 335 बार। उसके बाद आगे देखते हैं, रुद्र शब्द ऋग्वेद से लिया गया है। दोस्तों रुद्र शब्द जो हमारा है वो ऋग्वेद से लिया गया है और इसका प्रयोग ऋग्वेद में 3 बार किया गया है। रुद्र शब्द का प्रयोग ऋग्वेद में 3 बार किया गया है। उसके बाद दोस्तों इस वेद की ऋचाओं को पढ़ने वाले ऋषि को ह्रोता कहते हैं दोस्तों, ह्रोत कहते हैं। जो ये हमारा ऋग्वेद है इसमें लिखी गई ऋचाओं को पढ़ने वाले ऋषि को ह्रोत या ह्रोता कहते हैं दोस्तों। उसके बाद आगे देखते हैं, ऋग्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ कौन-कौन से हैं। तो दोस्तों ऋग्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ कौन-कौन से हैं? तो ऐतरेय ब्राह्मण, कौशिकीय ब्राह्मण। दोस्तों ऐतरेय ब्राह्मण और कौशितकीय ब्राह्मण ये दो ब्राह्मण ग्रंथ हैं ऋग्वेद के। बहुत ध्यान रखना दोस्तों, ऋग्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ कौन-कौन से हैं, तो ऐतरेय ब्राह्मण और कौशितकीय ब्राह्मण। उसके बाद आगे देखते हैं दोस्तों ऋग्वेद के बारे में।
दशराज्ञ युद्ध का उल्लेख, दशराज्ञ युद्ध का उल्लेख ऋग्वेद के किस मंडल में किया गया है? तो सातवें मंडल में। दोस्तों दशराज्ञ युद्ध का उल्लेख ऋग्वेद के सातवें मंडल में किया गया है और यह युद्ध पुरुषुणी नदी के तट पर लड़ा गया था। दोस्तों यह युद्ध कहाँ लड़ा गया था? तो पुरुषुणी नदी के तट पर लड़ा गया था ये दशराज्ञ युद्ध। और इसका दोस्तों ये पुरुषुणी नदी जो हमारी वैदिक सभ्यता में इसका पुरुषुणी कही, कही जाती थी, वो वर्तमान में किस नदी के नाम से जानी जाती है? तो रावी। पुरुषुणी को दोस्तों वर्तमान में रावी नदी के नाम से जाना जाता है और दशराज्ञ युद्ध का उल्लेख ऋग्वेद के सातवें मंडल में किया गया है और यह युद्ध पुरुषुणी या रावी नदी के तट पर सुदास एवं दस जनों के मध्य लड़ा गया था। सुदास और दस जनों के मध्य ये युद्ध दोस्तों दशराज्ञ युद्ध लड़ा गया और जिसमें सुदास विजयी हुआ था। ये दोस्तों इसका उल्लेख कहाँ किया गया है? तो ऋग्वेद के सातवें मंडल में। दोस्तों इसके बाद उत्तर वैदिक काल के बारे में चर्चा हम लोग अगली क्लास में करेंगे। अगर दोस्तों आपको ये क्लास अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।